सो नमस्का दूस्तों एक बार फीज से आपका बहुत बहुत स्वागते आपके अपने यूटूब चेनल यसरा सलूसंस में मैं हूँ आपका दोस्ट टेक्निकल मुकेस तो दोस्तों हर बार की तरह इस बार भी आपके लिए एक और ग्रेटो सांदार वीडियो लेके आथ तो जहां दोस्तों आज का हमारा वीडियो बहुती अल्टीमेट और खास होने वाला है क्योंकि आज के वीडियो में आपके साथ मैं सेयर करने जा रहा हूं Microsoft Chromium Edge Browser का ऐसा hidden feature जिसको enable करने के बाद आप अपनी productivity को और भी बैटर कर पाएंगे तो जहां दोस्तों यदि आप multi tapes पर work करते हैं और साथी साथ pool skin mode का use करते हैं तो ये feature खासा आप के लिए useful होगा तो चलिए यहां पर हम Microsoft as browser को open कर लेते हैं तो यहां हमारा browser open हो चुका है यहां आप simply देख पारे होंगे कि पहले से ही मैं two tapes open किये वे हूँ यानि कि यह multi tapes से इससे भी ज़्यादा आप tapes रख सकते हैं तो यह हमारी पहली tapes है और यह दूसरी तो यहां एक tapes से दूसरी टेप पर या दूसरी से पहली पर switch होना full skin mode में इतना असान नहीं है जिससे आपकी productivity reduce हो जाती है तो यहां मैंने F11 प्रेस किया है फिलाल में पहली टेप पर हूँ और यहां आप दूसरी टेप पर switch होने के लिए यहां पर आपको cross button पर click करना होगा फिर आप दूसरी टेप पर switch हो जाएंगे फिर से यहां full skin mode में जाने के लिए आपको simply फिर से F11 प्रेस करना होगा यहां दूसरी टेप से आप पहली टेप पर switch होना चाते हैं तो फिर से आपको यहां पर mouse का cursor उपर टेप बार पे लाना होगा यहां close button पर आपको click करना होगा फिर आप पहली टेप पर switch हो पाएंगे तो यानि कि जिससे आपकी productivity कुछ हद तक reduce हो जाती है तो यहां Microsoft Edge ने ए यहां पर Microsoft Chromium Edge browser में हम click का यूज करके इस feature को enable कर सकते हैं फिलाल यह feature under development है तो इस feature को enable करने के लिए आपको यहां पर Edge browser की add as bar में simply आपको type करना है इसके बाद pollen double slash और इसके बाद आपको type कर देना है flex तो यहां पर flex type करने के बाद आपको keyboard का enter press करना है keyboard का enter press करने के बाद आपके सामने experiments का page open हो जाएगा simply आप यहां देख पा रहे होंगे search flex का एक box आपको दिखाई दे रहा है तो simply यहां पर आपको एक flex search करना है enable full screen drop down तो जैसे ही हाँ आप search flex box में enable full screen type करेंगे तो यह जो flag आटोमेटिकली highlight हो जाएगा तो यह feature by default होगा आपके इसमें फिलाल में इसे disabled कर रखा था तो यहां आप enabled पे इसे switch करें और simply यहां से अपने browser को restart करें तो आपका browser कुछ समय लेगा restart होने में तो यहां आपका browser restart हो चुका तो चलिए यहां पर हम multi tapes open कर लेते हैं यह feature अप किस प्रकार से work कर रहा है तो यहां पर हम pull screen mode में switch होने के लिए simply F11 को press करेंगे तो यहां F11 प्रेस किया simply आपको अपना mouse का cursor tape बार में ले जाना है तो देख लीजे बड़ी आसानी से एक tape से दूसी tape पर आप switch हो पा रहे हैं आपको बार बार pull screen mode से exit नहीं होना पड़ रहा है यानि कि आपकी जो tape बारे उपर से वो automatically drop हो रही है और आप एक tape से दूसी tape पर बड़ी आसानी से switch हो पा रहे हैं ठीक है तो यहाँ पर इस full screen mode से exit होने के लिए special option दे रखा corner में यहाँ आप click करेंगे तो Microsoft S premium browser में आप full screen से completely exit हो जाएंगे तो दोस्तों मैं आसा करता हूँ कि आपको मेरा आज का वीडियो पसना आया होगा दोस्तों वीडियो पसना तो like करके जाना इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ share जरू करना और अभी तक हमारे चैनल को subscribe नहीं किया तो please हमारे चैनल को subscribe जरू कर ले तो नमस्कार दोस्तों आपका दिन सूभ हो One second thank you for watching my YouTube channel यसराज Solutions